हे गाइस वेलकेम बेक टो माई यूट्यूब चैनल वायनेट हेल्थ दोस्तो हमारे देश में खाने के बाद सोफ खाने की ब्रधा पूरानी है सोफ ना केवल खाने का स्वार बढ़ाती है बलकि ये हेल्थ के लिए भी काफी जादा फायदे मत है ये पेट की समस्याओं को कम करने मूग की दूरगंद को दूर करने और पाचन को बहतर बनाने में हमारी हेल्प करती है हलाकि इसके फायदे के साथ साथ कुछ नुकसान भी है आए जानते हैं कि खाने के बाद सोफ खाने के क्या फायदे हैं और क्या नुकसान है चलिए सबसे पहले जानते हैं सोफ के फायदे नमब एक पाचन में सुधार दोस्तों सोफ में ऐसे तत्व होते हैं जो कि पाचन के लिए को बहतर बनाने का काम करते हैं इसमें फाइवर, विटामिन C और मेकनीशियम अच्छी मातरा में पाया जाता है जिससे खाना जल्दी पचता है फाइवर पाचन में मदद करता है और पेट की समस्याओं को दूर करता है ये भोजन को जल्दी पचाने में भी हमारी हेल्प करता है और पेट की समस्याओं जैसे की गैस, अप्च और बदहजमी को कम करता है दोस्तो सौफ एक प्राकतिक माउथ फ्रेशनर का काम करती है ये मूँ की दुरगंद को दूर करती है और मूँ को ताजगी देती है दोस्तो सौफ मेटाबोलिज्म को बढ़ाने में काम करती है जिससे वजन कम होता है और शरीर के विशैले तत्व बहार निकल जाते हैं दोस्तो सौफ में एंटी ओक्सिडेंट गुण होते हैं जो शरीर की कोशिकाओं को फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बचाते हैं इससे तवचा भी हेल्दी और चमकदा रहती है दोस्तो सौफ में प्रोटेशियम की मातरा काफी जादा होती है जो रक्त चाप को नियंतृत करने में हमारी हैल्प करती है इससे हिद्धे समंदी समस्यां भी दूर रहती है चलिए अब जानते हैं सौफ खाने के नुकसान के बारे में दोस्तो कुछ लोगों को सौफ से अलर्जी हो जाती है जिससे खुजली, सूजन और सास लेने में तकलीफ होती है इसलिए यदि आपको सौफ से अलर्जी है तो आप इसका सेवन ना करें दोस्तो सौफ में ऐसे तप वपाई चाते हैं जो हॉर्मन संतूलत को प्रभावित करते हैं इसका अधिक सेवन हॉर्मन संबंदित समस्यां को बढ़ाता है नमबर तीन मदू में रोगियों के लिए हानिका रख दोस्तो सौफ में शुगर की मात्रा बहुत जादा होती है जो मदू में यानि की डायबिटीज रोगियों के लिए हानिका रख है इसे सिमित मात्रा में ही आप सेवन कर सकते हैं नमबर चार अधिक सेवन से पेट की समस्यां दोस्तो सौफ का अधिक सेवन करने से पेट में दर्द, दस्त और उल्टी जैसे समस्यां हो जाती है इसलिए इसे कम मात्रा में ही खाए तो दोस्तो ये थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ मेरी ये जानकारिया आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे शेनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूँगी एक न्योग वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर एंड बबाई